कि नॉर्मली एकनोमिक्स में डिमांड का प्रब्लम होता है यह सप्लाइ का प्रब्लम होता है इसमें डिमांड और सप्लाइ दोनों बंद पड़े हैं तो इसमें आपको सरकार को दोनों डिमांड और सप्लाइ को एक साथ स्टार्ट करना है इस पैकेज में कर्ज की बात की है मगर इस कर्ज से जो आपने बात बोली डिमांड शुरू नहीं होने वाला है क्योंकि जब तक लोगों के जेब में पैसा नहीं होगा वो चीजे नहीं खरीच सकते हैं तो मैंने शुरूआत में बोला कि इस पैकेज को रीकंसिडर करना चाहिए अरेंद्र मोदी जी को और उसमें एक डिमांड फायर करने का एक सेक्शन डालना चाहिए उसमें न्याई जैसी योजना हो आप उसको दूसरा नाम दे दीजिए मगर डिमांड को स्टार्ट करने के लिए डिमांड को फायर करने के लिए उसमें पैसा देने की जरूरत है और अगर हमने पैसा नहीं दिया और डिमांड नहीं चालू हुआ तो बहुत बड़ा आर्थिक नुपसान नुपसा होता है यह supply का problem होता है इसमें demand और supply दोनों बंद पढ़े हैं तो इसमें आपको सरकार को दोनों demand और supply को एक साथ start करना है इस package में कर्स की बात की है मगर इस कर्ज से जो आपने बात बोली डिमांड शुरू नहीं होने वाला है क्योंकि जब तक लोगों के जेब में पैसा नहीं होगा वो चीजे नहीं खरीच सकते हैं तो मैंने शुरुआत में बोला कि इस पैकेज को रीकंसिडर करना चाहिए नरेंद्र मोदी जी को और उसमें एक डिमांड फायर करने का एक सेक्शन डालना चाहिए उसमें नयाई जैसी योजना हो आप उसको दूसरा नाम दे दीजे मगर डिमांड को स्टार्ट करने के लिए डिमांड को फायर करने के लिए उसमें पैसा देने की ज़रूरत है और अगर हमने पैसा नहीं दि तो बहुत बड़ा आर्थिक नुक्सा